बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपके अपनी YouTube channel Agro Tech Study में। बच्चों मैं हूं अरविंद यादव। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड भोपाल का बच्चों ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2018 का ये पेपर लेके आया हूँ बच्चों, कृषि विज्ञान एवं गणित के मूल तत्व। तो किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं वो सभी प्रश्न हम लोग सॉल्व कराएंगे और आप लोग देखते चलिएगा। बच्चों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई में लगे होंगे। बच्चों आप लोग पढ़ाई करते रहें, मेहनत करते रहें, सफलता एक दिन आपको ज़रूर मिलेगी। बच्चे आप जो मेहनत कर रहे हो उसका जो आपको रिज़ल्ट है वो बहुत बेहतर रहेगा। बस आप लगे रहिए, रेगुलर लगे रहिए, पीछे तो मुड़कर देखना ही नहीं है आपको, बस आगे बढ़ता जाना है। आगे बढ़ोगे, पीछे तो बिल्कुल देखिए मत क्या हो रहा है, बस पढ़ते चलिए, आप लोग मेहनत करते चलिए। किसी की बात आप लोग ये ना सुने कि बहुत सारे बच्चे इस समय नेगेटिव पोजीशन में जा चुके हैं, इतना नेगेटिव जा चुके हैं, सो रहे हैं, सोच रहे हैं वो कि परीक्षाएं तो होंगी नहीं, क्या पढ़ना, बस मार्कशीट मिल जाएगी। भाई ऐसी मार्कशीट को क्या करोगे, परीक्षा होना चाहिए, ऐसा आपका पॉजिटिव सोचना होना चाहिए। ऐसे आप सोचो कि एग्ज़ाम हो, एग्ज़ाम क्यों नहीं हो रही हैं, आपकी जो मेहनत है वो काम आनी चाहिए, ठीक है ना। बस बढ़ते चलिए बच्चों, बस मेहनत करते चलिए। और पूरा सिस्टम मैं आपको बता ही रहा हूँ कि किस प्रकार का पेपर आते हैं, किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपकी तैयारी किस प्रकार की है, ये भी आप खुद का आकलन कर पा रहे होंगे, ज़रूर कर पा रहे होंगे आपकी तैयारी कैसी है, ठीक है ना। इसलिए मैं आपको पूरे पेपर लेके आऊँगा, चार पाँच साल के पेपर मैं आपको लेकर आऊँगा और सभी लोग अच्छी प्रकार से तैयारी करते चलेगा, ठीक है। चलिए ये पेपर भी बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए, कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं देखिए इस वीडियो में। देखिए बच्चों ये है बोर्ड प्रश्न पत्र 2018 का आपका पेपर है। इसमें सबसे देखो प्रकाश का कणिका सिद्धांत पूछा गया है, जो कि हमारे सिलेबस में नहीं है आपकी बार, पर कोई बात नहीं है। प्रकाश का कणिका सिद्धांत किसने दिया था? न्यूटन, हाइगेन, मैक्सवेल या रॉबर्ट ने दिया था। तो प्रकाश का कणिका सिद्धांत आपका किसने दिया था? न्यूटन ने दिया था बच्चों, ये आपको पता होना चाहिए किसने दिया था, न्यूटन ने ये आपका दिया था। प्राकृतिक चुंबक है, प्राकृतिक चुंबक कौन सा है? तांबा है, एल्यूमिनियम है या मैग्नेटाइट है। तो प्राकृतिक चुंबक या कोबाल्ट है। तो प्राकृतिक चुंबक का आपका उदाहरण बताना है बच्चों कौन सा है। याद रहे प्राकृतिक चुंबक वेरी इंपॉर्टेंट है, ये मैग्नेटाइट आपका जो है प्राकृतिक चुंबक का क्या है, आपका एक उदाहरण है। इसके बाद पानी की विशिष्ट ऊष्मा होती है, तो पानी की विशिष्ट ऊष्मा कितनी होती है? एक दो तीन जीरो। तो पानी की विशिष्ट ऊष्मा आपको मालूम है सबसे ज़्यादा होती है और कितनी होती है? एक होती है। आपको अच्छी प्रकार से ये मालूम होगा, ठीक है बच्चों। चलिए तो आप वो सभी प्रश्न पाएंगे जो आपने पढ़े हैं। बड़ा अच्छी खुशी होती है कि हमने जो पढ़ा है वही अक्सर पेपरों में पूछा जाता है, ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है। देखिए आगे चलते हैं।
नेक्स्ट है बच्चों, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है या यह स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है? देखो सैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड या सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड, सत्तावन डिग्री सेंटीग्रेड या चालीस डिग्री सेंटीग्रेड। स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है सब लोग जानते हैं। स्वस्थ मनुष्य का जो ताप होता है आपका कितना होता है बच्चों? सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड स्वस्थ मनुष्य का ताप होता है। इसके बाद है सूर्य से ऊष्मा संचरण की विधि क्या सी है? सूर्य से ऊष्मा किसके, वैसे ये चैप्टर हट गया है फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, सूर्य से ऊष्मा किसके द्वारा आती है? चालन द्वारा, संवहन द्वारा या विकिरण द्वारा या कोई नहीं। तो सूर्य की ऊष्मा संचरण जो होता है वो विकिरण द्वारा, विकिरण द्वारा सूर्य से ऊष्मा आती है। आगे हम लोग बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट है आपके रिक्त स्थान पे आप लोग आ जाइए और रिक्त स्थान आप लोग अच्छी प्रकार से देख सकते हैं। किण्वन एक प्रक्रिया है, तो किण्वन कैसी प्रक्रिया है ये आपको मालूम होना चाहिए, आपके सिलेबस का क्वेश्चन है। किण्वन एक ऊष्माक्षेपी क्रिया है, ये आपको याद होना चाहिए। कैसी क्रिया है? ऊष्माक्षेपी क्रिया है, ये आपको पता होना ही चाहिए, ठीक है। ऊष्माक्षेपी किण्वन क्रिया हेतु अनुकूल ताप कितना होना चाहिए, ध्यान रखना। किण्वन की क्रिया के लिए 25 से 30 डिग्री सेल्सियस जो तापमान है वो सबसे बेस्ट माना जाता है। साधारण ताप पर तेल अवस्था में होते हैं, तो इस चैप्टर वैसे अपने सिलेबस में नहीं है, फिर भी देख लीजिए। साधारण ताप पर तेल द्रव अवस्था में रहता है बच्चों, कौन सी अवस्था में रहता है? द्रव अवस्था में रहता है। विटामिन ए में विलय होता है, विटामिन ए किसमें विलय होता है पूछ रहा है, तो विटामिन ए सब जानते हैं, ये विटामिन ए आपका फैट में यानी वसा में आपका ये विलय होता है। कौन से में? वसा में ये विलय होते हैं विटामिन ए। वैसे ए डी ई के ये ध्यान रखना, ये वसा में ही विलय होते हैं। इसके बाद हरे रंग के शैवाल में लवक पाया जाता है, सब लोग जानते हैं कि हरे रंग के शैवाल है, इनमें पर्णहरित लवक पाया जाता है या हरित लवक पाया जाता है, ये आप लोग को याद रखना है, ठीक है ना। पर्णहरित लवक इसमें पाया जाता है। इसके बाद हम लोग जोड़ियों की बात करें बच्चों, जोड़ी आप लोग देख लीजिए, जोड़ी आप लोगों को ही मिलाना है, कोशिश कीजिए आप लोग मिला सकते हैं कि नहीं। सूक्ष्म जैव की देखिए, सूक्ष्म मिल गया मुझे तो, सूक्ष्म जैव की आपका ल्यूवेन है वो इसके पिता हैं। इसके बाद जीन चिकित्सा मिलाई, तो जीन चिकित्सा किससे मिलेगी सब जानते हैं, जीन चिकित्सा आपकी अनुवांशिक इंजीनियरिंग का ये टॉपिक है। रेशम कीट, जी हाँ, रेशम कीट का साइंटिफिक नेम बिल्कुल सीधा सीधा दे रखा है। रेशम कीट का साइंटिफिक नेम क्या है? बोम्बैक्स मुरी या मुराई। लाख कीट का भी, हाँ बिल्कुल लाख कीट का भी दे रखा है। लाख कीट का बॉटनिकल नेम है लेसी, साइंटिफिक नेम है लेसीफेरा लाका, पूरा है लेसीफेरा लाका, बड़ा रहा आएगा, लेसीफेरा लाका इसका साइंटिफिक नेम है। इसके बाद हेरो सूत्र तो बिल्कुल त्रिभुज से मिल जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं आई किसी भी आपकी जोड़ी में, इस प्रकार की ये जोड़ी मिल जाएंगी बच्चों।
इसके बाद देखते हैं हम लोग आगे सत असत को देख लीजिए आप लोग, सत असत को आप लोग देख सकते हैं। साइन सिक्सटी का मान रूट तीन बटे दो होता है, तो बस सिलेबस में नहीं है, चलो ठीक है। त्रिकोणमिति का संबंध कोणों से नहीं है, बिल्कुल गलत है क्योंकि कोणों से है। कॉस सिक्सटी का मान एक बटे दो होता है, ये भी सही है। विक्षेपण की सरल माप परिसर है, ये आपका असत्य है। और मानक विचलन वर्ग प्रसरण होता है, ये सत्य है। तो बच्चों ये आपके सत सत एक भी ऐसा नहीं है जो हमारे अब की बार सिलेबस में हो, एक भी हमारे सिलेबस में नहीं है सत सत तो ऐसे पूछ लिए थे सन 2018 में, क्योंकि सिर्फ आपके त्रिकोणमिति से तीन ओटी थे और दो ओटी आपके मानक विचलन मान सांख्यिकी थर्ड से थे, तो ऐसा कोई हमारे लिए मिला नहीं, कोई बात नहीं है। अब प्रश्न आंसर देख लीजिए आप लोग। उत्तल लेंस अवतल लेंस ये प्रकाश से हैं तो हमारे भी सिलेबस में है नहीं है, कोई बात नहीं। किसी चुंबक का चुंबकन नष्ट होने के दो कारण सब लोग जानते हैं। चुंबकीय रक्षक क्या है, इसका उपयोग सब लोग अच्छे प्रकार से पढ़ाया है मैंने आपको। किण्वन के दो उपयोग पढ़ाए हैं। बायोरेट परीक्षण क्या बिल्कुल पढ़ाया है। आगे अगर लोग हम चलेंगे, देखिए आगे। इसके बाद आप लोग देख सकते हैं क्षेत्रमिति की परिभाषा पूछी है, सिंपल है, एक वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात किए जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर, एक सवाल पूछ लिया गया, कोई बात नहीं। सजातीय श्रेणी की कोई तीन विशेषता मैंने पढ़ाया। कार्बनिक अकार्बनिक यौगिकों में अंतर बड़े अच्छे प्रकार से पढ़ाया। गोबर गैस संयंत्र से लाभ बहुत बढ़िया आपको मालूम होगा। एथिलीन के कोई अब की बार इथिलीन हमारे सिलेबस में है नहीं तो कोई दिक्कत है नहीं है इससे तो, ठीक है ना। इसके बाद ग्रेमनी अथवा क्रूसीफेरी कुल के तीन पौधों के सामान्य नाम तथा वानस्पतिक नाम, मालवेसी अथवा सोलनेसी के पौधों का आर्थिक महत्व, सिंपल सी बात है, सबको पढ़ा रखा है मैंने ये चीज़। विद्युत बल रेखाओं के चार गुण पढ़ा है आप लोगों ने। विद्युत वाहक बल और विभवांतर में अंतर आपने पढ़ा है अच्छी प्रकार से। तेल बसा ये आपके सिलेबस में है नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं है। कठोर साबुन वगैरह ये हमारे सिलेबस में नहीं है। इसके बाद, इसके बाद देखिए आप लोग कार्बोहाइड्रेट का महत्व पढ़ाया है अच्छी प्रकार से। प्रोटीन्स के कार्य बिल्कुल पढ़ाया है, दसवें चैप्टर जैव रसायन में मालूम होगा। मेंडल की सफलता के प्रमुख कारण बिल्कुल पढ़ाया है। पादप प्रजनन ऊतक संवर्धन बिल्कुल पढ़ाया है, सिंपल सी बात। समांतर माध्य पढ़ा चुका हूँ, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आपका, है ना। समांतर माध्य आपको पढ़ा चुका हूँ, ये एक्सेप्ट दे रखा है और एफ एक्स का गुणा करके आप लोग इसका आंसर निकाल सकते हैं। मौसम जलवायु अंतर बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, पढ़ा चुका हूँ आपको। फसल को पाले से बचाने के उपाय आपको मालूम होगा, मैंने पढ़ाया है। ऑक्सी श्वसन और अनॉक्सी श्वसन में अंतर बिल्कुल पढ़ाया है। जिब्रेलिन हार्मोन के पांच महत्व बिल्कुल पढ़ाया, कार्य पढ़ाया, बात वही होता है, है ना। इसके बाद आंकड़ों के सारणीयन की परिभाषा पढ़ाया होगा, मालूम है आपको। चार सावधानी अभी पढ़ाई है। आंकड़ों का वर्गीकरण की परिभाषा एवं चार विस्तार। ऐसा कोई क्वेश्चन आपको नहीं मिल रहा होगा, एक आध ही क्वेश्चन आपको ऐसा मिलता है जो मैंने नहीं पढ़ाया हो। बाकी आप देख रहे हैं कि सभी प्रश्न मैंने पढ़ाए हैं, वही प्रश्न आपको एग्जाम में मिलेंगे। आपको अच्छी प्रकार से समझ में आ रहा होगा कि आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, इस बात का पता इसी से तो लगता है। देखो अनुभव क्या होता है, अनुभव यही तो है, इस चीज़ से हमको इस चीज़ का पता लग जाता है। अनुभव से इस चीज़ का पता लगता है कि हमको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। और जिस छात्र को इस चीज़ का पता चल गया कि क्या नहीं पढ़ना है तो वो समझ लीजिए सफल हो गया। ये बहुत बड़ी बात होती है, ये चीज़ डिसाइड करना बड़ा मुश्किल होता है क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। बस इस चीज़ को अगर आपने दिमाग में रख लिया तो समझ लीजिए आपने सफलता प्राप्त कर ली है। ठीक है, चलिए बच्चों, कैसा लगा पेपर? बड़ा अच्छा लगा होगा, बहुत सारे प्रश्न आपसे बन रहे होंगे, आपको बड़ी खुशी हो रही होगी कि हम इतना कुछ कर पा रहे हैं इतना पढ़ करके। ठीक है, चलिए, तो वीडियो कैसा लगा? वीडियो यदि अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। ठीक है, चलिए मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।